Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों, प्रीवियस ईयर में जितने भी questions physical education competitive exams, TGT, PGT, KVS, NVS, CLT, UGC, NET आदि में पूछे गए हैं, उन सभी क्वेश्चंस को आपके समक्ष प्रस्तुत कर रही हूँ। यह सीरीज नंबर पंचानवे है। एंड दोस्तों, इन सभी एग्जाम्स का प्रिपरेशन यदि आप सिलेबस के अकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है। उन सभी वीडियोस को वॉच करके अपनी प्रिपरेशन को आप बेहतरीन कर सकते हैं। एंड डेली बेसिस पे प्रीवियस ईयर MCQ सीरीज दिए जा रहे हैं, उसका प्रैक्टिस करना न भूलिएगा। तो दोस्तों चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। तो फर्स्ट क्वेश्चन है कि अंतरंगता यानी कि इंट्रामुरल्स के उद्देश्यों के रूप में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है। इंट्रामुरल होता है, एक एक्स्ट्रामुरल होता है। इंट्रामुरल में क्या होता है कि संस्था के अंदर के ही विद्यार्थियों को प्रतियोगिता कराया जाता है। एंड एक्स्ट्रामुरल में क्या होता है कि विभिन्न विद्यालयों या संस्थाओं के बच्चों से प्रतियोगिता कराया जाता है। तो इंट्रामुरल यानी अंतरंगता के उद्देश्यों में निम्नलिखित में दिया गया है, उसमें से कौन सा नहीं है उसका उद्देश्य। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि इंट्रामुरल्स का उद्देश्य क्या होता है। इंट्रामुरल का उद्देश्य होता है कि प्रत्येक विद्यार्थी को खेल कूद में भाग लेने का अवसर प्रदान करना एंड विद्यार्थियों के नेतृत्व के गुणों का विकास करना एंड सहयोग की भावना को विकसित करना एंड मनोरंजन प्रदान करना तथा खेल भावना को विकसित करना और प्रतिभावान खिलाड़ियों का पता लगाना, ये उद्देश्य होता है इंट्रामुरल का। तो यहाँ पे ऑप्शन क्या क्या दिया है कि छात्रों के बीच नेतृत्व गुण विकास विकसित करना, ये इंट्रामुरल का उद्देश्य है ही। एंड बी है खिलाड़ीपन का भावना विकसित करना, ये भी है, ठीक है। एंड सी है खेल का स्तर बेहतर करना, ये आपका नहीं है। डी है प्रतिभाशाली खिलाड़ियों को ढूंढ निकालना, ये होता है इंट्रामुरल्स के उद्देश्य, जबकि खेल का स्तर बेहतर करना ये इंट्रामुरल का उद्देश्य नहीं होता है, ये एक्स्ट्रामुरल का उद्देश्य हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न का सही मिलान कीजिए। तो दोस्तों एक तरफ खेल संस्था का, का नाम दिया गया है, एक तरफ उसका लक्ष्य का नाम दिया गया है। तो पहला है अखिल भारतीय खेल परिषद, ठीक है, अखिल भारतीय खेल परिषद का उद्देश्य क्या है? विभिन्न खेल संघों से संबंधित खिलाड़ियों का खेल स्तर प्राप्त करना। ठीक है, तो ए का वन का सी हो जाएगा। ठीक है, दूसरा है नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान। इसका क्या उद्देश्य है दोस्तों? यह क्या करता है कि खेलों के क्षेत्र में नवीनतम जानकारी उपलब्ध करना। ठीक है, इसका दूसरा का बी हो जाएगा। एंड तीसरा है केंद्रीय शारीरिक और मनोविनोद सलाहकार बोर्ड, यानी केंद्रीय सलाहकार बोर्ड जो है इसका क्या काम है? यह खेल कार्यक्रमों पर सिफारिश देना इसका काम है। ठीक है, तो तीसरा का ए हो जाएगा। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि युवा ओलंपिक खेलों की उम्र सीमा है। तो युवा ओलंपिक खेलों की उम्र सीमा क्या है? चौदह से अठारह वर्ष। दोस्तों इसकी शुरुआत कब हुआ था? जैसे कि वर्ष उन्नीस सौ अंठानबे में यूथ ओलंपिक यानी युवा ओलंपिक खेलों की अवधारणा ऑस्ट्रेलियाई औद्योगिक प्रबंधक जोहान रोसेन स्पक से हुई थी। यह बचपन के मोटापे के बारे में बढ़ती वैश्विक चिंताओं और खेल गतिविधियों में युवाओं की भागीदारी उम्र चौदह से अठारह वर्ष करने से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ भी आपको सही मिलान करना है। खिलाड़ी का नाम दिया गया है एन खेल। तो पहला है चुन्नी गोस्वामी। चुन्नी गोस्वामी किससे रिलेटेड है, किस खेल से? तो फुटबॉल से रिलेटेड है। ठीक है, दो है, दूसरा है असलम शेर खां। असलम शेर खां किससे रिलेटेड है? हॉकी से, तो टू का बी हो जाएगा। अंजुम चोपड़ा किससे रिलेटेड है? क्रिकेट से, थ्री का सी हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें भी आपको मिलान करना है सही। एक तरफ खेल का नाम, दूसरी तरफ शब्दावली दिया गया है। जैसे कि पहला है तैराकी। तैराकी से रिलेटेड शब्दावली कौन है? बटरफ्लाई। ठीक है, बटरफ्लाई। एंड दूसरा है टेनिस। टेनिस का शब्दावली कौन है इसमें? ड्यूस। तीसरा है मुक्केबाजी। मुक्केबाजी किससे रिलेटेड है? अपर कट से। चौथा है बास्केटबॉल। बास्केटबॉल किससे रिलेटेड है? पियोट से। ठीक है, यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थ्रो इन शब्द निम्न में से किस खेल से जुड़ा हुआ है? तो थ्रो इन शब्द किससे रिलेटेड है दोस्तों? फुटबॉल और बास्केटबॉल दोनों से रिलेटेड है। तो यहाँ पे सी और डी दोनों करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी W H O world world health organisation के अनुसार एक व्यक्ति मोटापे से ग्रस्त माना जाता है यदि उसका बॉडी मास इंडेक्स यानी बीएमआई कितना होगा कि वो मोटापे से ग्रस्त माना जाएगा। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, 30 के बराबर या 30 से अधिक जब हो जाएगा आपका बीएमआई तो आप मोटापे से ग्रस्त माने जाएंगे। जैसे कि दोस्तों 18.5 से यदि आपका बीएमआई नीचे है तो आप कम वेट के माने जाएंगे, अंडर वेट माने जाएंगे, यानी कि आपका वजन कम है। यदि आपका 18.5 से 24.9 तक है तो आप गुड माने जाएंगे, यानी जनरल है, आपका सामान्य भार है, यानी जितना होना चाहिए। एंड यदि आपका बीएमआई 25 से 29.9 है तो आपका भार अधिक हो गया है। अगर 30 या 30 से ऊपर हो गया है तो मोटापा से ग्रस्त हो गए हैं आप, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्न में से किस काल में प्राण और नाड़ियां चर्चा के महत्वपूर्ण विषय हैं और योग शब्द का प्रयोग तकनीकी अर्थ में किया गया है? तो किस काल में कहा गया, कहा, किया गया है दोस्तों? उपनिषद काल में, ठीक है। उपनिषद काल में प्राण और नाड़ियों के चर्चा के महत्वपूर्ण विषय रहे हैं और तकनीकी रूप से योग शब्द का वर्णन किया गया है उपनिषदों में, ठीक है। नेक्स्ट है, खमीर और कुकुरमुत्ता हैं, क्या है ये? फफूंद है, ठीक है, फफूंद है। नेक्स्ट है, मिचली, उल्टी और दस्त किसके सबसे आम लक्षण हैं? तो दोस्तों जब मिल्टी, मिचली, उल्टी और दस्त जो है भोजन एलर्जी, भोजन एलर्जी के साथ साथ यह विषाक्त भोजन के आम लक्षण हैं, ठीक है। तो यहाँ पे भोजन एलर्जी और विषाक्त भोजन दोनों हो जाएगा। आयोग ने इस प्रश्न को दोस्तों मूल्यांकन से बाहर कर दिया था, यानी कि दोस्तों जो भोजन विषाक्तता होता है वो साल्मोनेला बेसिलाई नामक जीवाणु के कारण होता है, जो सामान्यतः संक्रमित जल और भोज्य पदार्थों के माध्यम से फैलता है। नेक्स्ट है कि जब पानी में क्लोरीन मिलाया जाता है तब क्या होता है? तो जब पानी में क्लोरीन मिलाया जाता है तब हाइपोक्लोरस अम्ल तथा हाइड्रोक्लोरिक अम्ल बनते हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, यानी पेयजल के शुद्धिकरण की प्रक्रिया में क्लोरीन का उपयोग किया जाता है, ठीक है।
नेक्स्ट है कि राजस्थान में शारीरिक शिक्षा व खेल विश्वविद्यालय स्थापित किया जाएगा। दोस्तों यह राजस्थान पीटीआई 2013 का पूछा हुआ क्वेश्चन है, तो उस समय के अकॉर्डिंग ये पूछा है। तो राजस्थान में शारीरिक शिक्षा व खेल विश्वविद्यालय स्थापित किया जाएगा, तो उस समय कहाँ पे किया जाना था? झुंझुनू में, ठीक है। इस हेतु राजस्थान क्रीड़ा विश्वविद्यालय झुंझुनू अधिनियम 10 जून 2013 को प्रवृत्त हुआ था। नेक्स्ट है, गति का अध्ययन कहलाता है। तो गति का अध्ययन क्या कहलाता है? गति विज्ञान। इसके अंतर्गत गति से प्राप्त ऊर्जा के प्रभाव एवं परिणाम का अध्ययन किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है, किसी वस्तु के त्वरण में परिवर्तन इसे उत्पन्न कर रहे बल का प्रत्यक्ष समानुपाती और इसके द्रव्यमान का व्युत्क्रमानुपाती होता है। इसे neyutan_ke_gati के किस नियम के रूप में जाना जाता है दोस्तों? जहाँ पे बल जो है संवेग के समानुपाती और भार के व्युत्क्रमानुपाती होता है, तो यह गति के दूसरे नियम के अंतर्गत आता है, ठीक है, गति के दूसरे नियम के अंतर्गत आता है। यानी कि दूसरा नियम क्या है दोस्तों? neyutan_ke_gati के दूसरा नियम क्या है? जिसे संवेग का नियम, त्वरण का नियम भी कहा जाता है, यानी लॉ ऑफ मोशन या law of acceleration and momentum भी कहा जाता है। इसको बल के प्रतिफल का नियम भी बोला जाता है, ठीक है। जैसे कि दोस्तों जो न्यूटन है उन्होंने तीन गति के नियम दिए हैं। गति का पहला नियम है जड़त्व का नियम, या इसे जड़ता का नियम, अकर्मण्यता का नियम, लॉ ऑफ इनर्शिया और गैलीलियो का नियम भी कहते हैं प्रथम नियम को। प्रथम नियम में क्या होता है कि जब कोई वस्तु अगर विरामावस्था में है तो वह विरामावस्था में ही रहेगी और गति कर रही है तो गति अवस्था में ही रहेगी जब तक कि उस पर कोई बाह्य बल न लगाया जाए, ठीक है। इसके उदाहरण है नाव खेना, स्प्रिंट दौड़ों में स्टार्ट लेना, रोमन रिंग का प्रारंभ, हैमर थ्रो का प्रारंभ, ठीक है, कुश्ती के विरोधी को उठ, ऊपर उठाना, ये प्रथम लॉ के एग्जाम्पल हैं। दूसरा लॉ है संवेग का नियम या त्वरण का नियम या लॉ ऑफ मोशन या लॉ ऑफ एक्सीलरेशन या लॉ ऑफ मोमेंटम या बल के प्रतिफल का नियम, इतने नामों से जाना जाता है न्यूटन के दूसरे नियम को। इसमें क्या होता है कि किसी वस्तु के एक निश्चित दिशा में संवेग परिवर्तन की दर का उस वस्तु पर लगाए गए बल के प्रतिफल के अनुपात जो होता है वह त्वरण कहलाता है। यानी वेग परिवर्तन की दर को ही त्वरण कहते हैं। यानी दोस्तों जो त्वरण होता है वो बल के समानुपाती होता है और द्रव्यमान के व्युत्क्रमानुपाती होता है। एंड दोस्तों जो तीसरा नियम है, तीसरे नियम को क्रिया प्रतिक्रिया का नियम या लॉ ऑफ एक्शन रिएक्शन का नियम, काउंटर फोर्स का नियम या लॉ ऑफ रेसिप्रोकल एक्शन भी बोला जाता है। यानी कि किसी वस्तु पर जितना बल लगाया जाता है उतना ही बल वस्तु हम पर भी लगाती है। यानी पहले बल को क्रिया का नियम और दूसरे बल को प्रतिक्रिया नियम, ठीक है। इसमें कौन सा एग्जाम्पल है, जैसे कि तैराक द्वारा पानी में आगे बढ़ना, ये तीसरे नियम का उदाहरण है। वॉकिंग यानी पैदल चाल, बंदूक चलने पर पीछे हट गिर जाना या गेंद का ड्रिबलिंग करना, बाल को दीवार पर फेंकना, ऊंची कूद में खिलाड़ी द्वारा नम, नम सतह की जगह ठोस सतह का चयन करना, ये सब एग्जाम्पल है तीसरे नियम का, ठीक है। जबकि दूसरे नियम जो त्वरण का नियम है, संवेग का नियम है, उसका उदाहरण है रॉकेट को वायुमंडल में प्रक्षेपित करना और कुएं से पानी खींचने पर रस्सी के टूट जाने पर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि न्यूटन का द्वितीय नियम है, तो न्यूटन का द्वितीय नियम क्या है? त्वरण का नियम। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। नेक्स्ट है न्यूटन का तीसरे नियम को ऐसे भी जानते हैं, यानी कि गति के तीसरे नियम को इस नाम से भी जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? क्रिया प्रतिक्रिया का नियम, ठीक है। नेक्स्ट है क्रिया प्रतिक्रिया के नियम में क्या होता है कि जिस वस्तु पर हम जितना बल लगाएंगे उस वह वस्तु भी हम पर उतना ही बल लगाएगा। जैसे आप दीवार पे गेंद को जितनी तेजी से फेंकेंगे उतनी तेजी से आप पे वापस आएगा आपकी तरफ, ठीक है। ठीक है, गति के नियम दिए गए किसके द्वारा दिया गया है दोस्तों? न्यूटन के द्वारा, ठीक है। गति विषयक हमारा ज्ञान तीन मूल नियमों पर आधारित है। सबसे पहले महान वैज्ञानिक सर आइजक न्यूटन ने सोलह सौ सत्तासी में अपनी पुस्तक प्रिंसिपिया में प्रतिपादित किया था गति के तीन नियमों को। इसलिए इस वैज्ञानिक के समानार्थ इन नियमों को न्यूटन के गति विषयक नियम कहते हैं, ठीक है। जड़ता का नियम, त्वरण का नियम, क्रिया प्रतिक्रिया के नियम, इन्होंने तीन नियम दिए हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है न्यूटन के गति का तीसरा नियम जाना जाता है। जैसा कि दोस्तों गति का तीसरा नियम क्रिया प्रतिक्रिया का नियम है, इसको पारस्परिक कार्यवाही के नियम के नाम से भी जाना जाता है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट है। पारस्परिक कार्यवाही यानी कि reciprocal actions, law of reciprocal action के नाम से भी जाना जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यह अदृश्य है परंतु हमेशा उपस्थित रहता है गति में, तो कौन है दोस्तों? क्या चीज ऐसा है कि जो अदृश्य भी है और गति में हमेशा उपस्थित भी रहता है? तो वह है बल। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। बल अदृश्य है परंतु गति में हमेशा उपस्थित रहता है। न्यूटन ने अपने गति के नियमों में भी स्पष्ट किया है कि बिना किसी बल के गति की अवस्था में परिवर्तन नहीं किया जा सकता। उदाहरण के लिए neyutan_ke_gati का प्रथम नियम है, यह कहता है कि यदि कोई वस्तु विरामावस्था में है तो वो विरामावस्था में रहेगी, यदि वह गति कर रही है तो गति अवस्था में रहेगी, तो वो ऐसे ही चलती रहेगी जब तक कि उस पर कोई बाह्य बल न लगाया जाए या, या उस वर्तमान अवस्था में परिवर्तन न किया जाए। ठीक है, नेक्स्ट है कि एफ पी एस में बल का मात्रक है। एफ पी एस में बल का मात्रक क्या है दोस्तों? एफ पी एस का फुल फॉर्म होता है फुट पाउंड सेकेंड। ठीक है, foot pound second system, foot pound second. तो इसका एफ पी एस में बल का मात्रक क्या होता है? पाउंडल। ठीक है, पाउंडल, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, क्योंकि दोस्तों पाउंड, न्यूटन, डाइन तीनों दिया है, तो पाउंड आप मत लगाइएगा कभी भूल के, क्योंकि सबसे पहले फुल फॉर्म देख लीजिएगा, फुट पाउंड सेकेंड इसका फुल फॉर्म है, तो और इसका जो मात्रक है वो पाउंडल है। ठीक, तो बल का मात्रक दोस्तों जैसे कि सीजीएस बल का मात्रक जो होता है वो न्यूटन होता है। सीजीएस पद्धति में बल का मात्रक जो होता है, सीजीएस का फुल फॉर्म होता है सेमी ग्राम सेकेंड, तो सीजीएस पद्धति में बल का मात्रक डाइन होता है। एमकेएस पद्धति में बल का मात्रक क्या होता है? एमकेएस यानी मीटर केजी किलोग्राम सेकेंड, यानी एमकेएस पद्धति में बल का मात्रक होता है किग्रा मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर। एंड एफपीएस पद्धति में फुट पाउंड सेकेंड, एफपीएस पद्धति में बल का मात्रक क्या होता है? पाउंडल। ठीक है, तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आई होप कि दोस्तों सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे, सभी आपके लिए इंपॉर्टेंट है एग्जाम्स के लिए। तो दोस्तों बने रहिए मेरे चैनल पे इस बेहतरीन तैयारी के लिए। तो दोस्तों यदि आप फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आपके पास पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।